एं तुम मुझे कैसे छोड़ सकते हो और तुम चालने के साथ कैसे ट्यालने जा सकती हो और मेरे साथ नहीं और यहा क्या है वाव सेव का पेड कितना अच्छा इस पर सेव है मुझे कितनी भूख लगी है मैं वास्ता में एक दो सेव खाना चाहती हूँ वाव यह कितना स्वादिस्ट है बहुत अच्छा मुझे इस सेव फ्रेंच फ्राइज बनाने की जर्मत है लेकिन सही सेव तो बहुत उपर है मैं वहां कैसे पहुचूंगी मेरे पास एक आइडिया है मैं पेड को थोड़ा हिला सकती हूँ और सेव मेरी टेबल पर गिर जाए वाव कूल यह रसोई गैजट है जो मुझे फ्रेंच फ्राइज के आकार में सेव का टुकरा काचने में मदद करेंगे अब इसे शुरू करते हैं वाव यह काम कर रहा है कितना अच्छा और बहुत स्वादिश्ट और यह सब कुछ एक सेव के पैकेट में रखना बाकी है औ को नहीं बृटनी तुमने मेरे ध्यान को क्यों डिस्टरब किया मैंने लगभग जेन को फकड़ लिया क्योंकि मैंतवार ने को सेव प्राइल आई हो यह सामानी फ्रेंच ट्राइस की तरह ही है लेकिन सेव से बना हुआ जल्दी से ट्राइ करो पसंद आया मैंने बहुत कु उठा रहे हो वाउ यह खिलोना लॉग है यह मुझे खाना बनाने भी मदद कर सकता है और मेरे पास एक शांदार आईडिया है यह लॉग मुझे प्रेंच फ्राइस की याद दिलाते है लेकिन आम तोर पर नहीं बल्कि चौकलिक वाले मैं खुद को छोटी लॉग के रूप पर फॉइल मोल्ड बनाऊंगी फिर मैं अपना फेवरेट न्यूटिला अंदर डालूंगी कमें लिखे क्या आपको न्यूटिला पसंद है एलेक्स और मैं उसे बहुत पसंद करते हैं और अब इसे फ्रेम में डालना होगा और इसे जमने के लिए फ्रेज में रखना होगा और अब मुझे क्या करना चाहिए ठीक है मैं सोचल मीडिया के लिए कुछ नई फोटो लेना चाहती हूँ तैयार है काफी समय बीच चुका है यह चौकलेट फ्राइस को बहार निकालने का समय है वाउ यह बहुत अच्छा निकला हमें इसे तुरन टेस्ट करना होगा हाँ स अलेक्स मैं तुरने चौकलेट फ्राइल आई हूँ एलेक्स कहा है अजीद मैं कमरे में उसका इंजार करूँगी वह कहां चाह सकता है खेक है अब बहुत समय से नहीं और मैं और टॉल्रेट नहीं कर सकती वाउ कितना स्वादिश्ट है बिट्नी को थोड़ा दराने का सही स चौन हम इसे जल्दी आजमाना चाहिए यह बहुत स्वादिश्ट है फाइप स्टार अब हमें इन प्रिंगल्स को हिट करना होगा मैं इस बॉल को फेक रही हूँ फूले स्ट्राइप वाव उनके अंदर कुछ और था लेकिन अब यह एक चिप क्रम में बदल गया है मुझ कि बस एक अंडे को जार में तोड़ने और अच्छी तरह से हिलाने की जर्वत है यह आविश्वस्ते रूप से स्वादिश्ट होगा अच्छी तरह से मिलाया और इसे माइक्रोवेम में डाला त्यार होने तक पकारते हैं बिल्कुल सही ओह यह कितना गर्म है अब सब कुछ निश्ची तरुप से त्यार है इसे बाहर निकालना होगा वाहाँ यह कितना अच्छा बना अब केवल सही स्टिक्स में काटने की जर्वत है मेरे पास इसके लिए अच्छा ग्याजट है बस इसे जोर से दवाना है और सब कुछ सही टुक्रों में कट जाता है शानदार बस सही बैलन्स बिला है ओ हाई बृटनी क्या तुमने मेरे लिए कुछ लाया है बढ़िया मुझे बहुत भूक लगी है फ्रेंच फ्राइज लेकिन किस से बना हुआ ठीक है चलो यह ट्राइ करता हूँ वाव चिपस से बने फ्रेंच फ्राइज बहुत ओ नहीं मैं गिरा क्या जॉला मुखी केवल इस तरह फूटेगा अलाती आभी भी गर में मैं इस पर अपने फेवरिट खटे कैंडी को पिगला सकती हूँ एलेक्स ने निश्चित रूप से अभी तक खटा कारमेल फ्राइज नहीं खाया होगा वाव वे कितनी जल्दी पिगल गये हैं अब मो इससे अलेक्स की ओर ले जाते हैं मशीन को सावधानी पूरोग स्टार्ट करना जरूरी है ताकि यह सब इन लूप से क्रॉस कर सेकें वाव कितना अच्छा मैं ठीक हूँ मैंने तुम्हेंने एक नया फ्रेंच फ्राइज बनाया है इससे ट्राइ करो वाव यह बहुत अच्छा लग रहा है चलो इ से चकता हूँ ओ, बहुत हार्ड है, क्यों? वाँ, तो इसे चाटना होगा? वाँ, मैंने निश्य तुप से अवी तक कारामेल फ्राइज नहीं खाया है, मुझे यह बहुत पसंद आया, मैं इसे पूरा खाने के लिए तयार हूँ, पूल रेसेपी, मैं इसे फाइफ स्टार देता हूँ वाँ, इसे रोल करना इतना मुश्किल क्यों है, मैं बहुत थक गई हूँ, और यह क्या है, यह बाइप के तरह दिखता है, असल में एक चाकू है, वाँ, यह अच्छा है, यह निश्य तुप से डो को छोटे टुकरत में काटने में मेरी मदब करेगा, मुझे लगता है एक काफी समय हो गया, आव यह निश्य तुप से त्यार हो गया होगा, वाँ, सब कुछ त्यार है, कितना अच्छा, हमें जल से जल एक पैकेट में सब कुछ डालना होगा, और इसे एलेक्स को सर करेंगे, वाँ, यह असले फ्रेंच फ्राइज की तरह दिख रहा है, वाँ, यह कुदने के लिए बहुत अच्छा है, आ, मेरा बैलेक्स भिगड़ गया, एलेक्स, एलेक्स, क्या तुम ठीक हो, मुझे पता है, यह तुम्हारी मदद करेगा, मेरी नई फ्रेंच फ्राइज, जल्दी ट्राइ करो, बेशक, चलो, वाँ, यह नए तरह का लग रहा है, मैं कह जरुवत होगी, जहां मुझे केचली से पानी डालना होगा, यह मुश्किल हो सकता है, लेकिन इसे कर सकते हैं, अब हमें फ्राइस के लिए सभी पैकेट्स को चम्प के लिए रंगों में रंगने के लिए कुछ रंगीन पानी डालना होगा, यह बहुत खुबसुरत कई यार, अब महत्पूल यह है कि यह गिरना नहीं चाहिए, अब में सभी पैकेट्स को डाल दिया, अब हम अपने वर्किंग प्लेस को इससे सजा सकते हैं, इसे अलेक्स के पास ले जाने की जरुवत है, क्योंकि उसका टेबल हमेशा खराब ही रहता है, ओ नहीं, बिटनी मैं पकड़ता हूँ, तुम इतने सारे खाली फ्रेंस फ्रैस पैकेट्स क्यों लाई हो, क्या तुम इसे मेरे बोर्ट पर से जाना चाहती हो, ला मैं तुभारी मदद करता हूँ, चलो इस बोर्ट को साफ करें, ये पैकेट्स उस पर बहुत अच्छे लगेंगे, अब सब और आप कुम्हारा टेबिल हमेशा सिस्टेमेटिक रहेगा, तुम्हें बस इन सभी पैकेट्स में अपनी पेंसेल, मारकर और दूसरी चीज़ों को डाल कर रखना होगा, कम जगा हमें, अच्छी तरह से रखना, इतना असान और सरल है, वाउ, धन्यवाद, मुझे अपने भाई के लिए अंदे से कुछ स्वादिश बनाना होगा, मेरे पास एक अच्छा आइडिया है, मुझे एक कटोरे में कुछ अंदे तोडने की जरुवत है, वाउ, ऐसे, और फिर थोड़ा दूड डाले, अब इसमें थोड़ा नमक मिलाएंगे, और इसे मिक् बन गया है, अब हमें इसे अवन में डालना होगा, इसे बेखोने देते हैं, और अब हम इसे निकाल सकते हैं, वाउ, स्वादिश खुशबू आ रही है, ओ नहीं, मैं पूरी तरह से भूल गई कि अउमलेट अवन में था, ओ मेरे हाथ जल गया है, बहुत जलन हो रही है, ल पैलिसिमो, ओ, नहीं, हाउच, कितने जोर से छोट लगी, मेरा पैर, मेरा बेचारा दर्ब से तरपता, पैर, मुझे इसे जलनी से फूप मार कर ठीक करना होगा, ओ, नैंसी, तुम यहाँ हो, कोई काम था क्या, तुमने क्या बनाया है, यह अजीब लग रहा है, मुझे वा यह, आशा करता हूँ, कि तुम मुझे कोई जान नहीं खिला रही हो, यह अच्छा है, यह जेली जैसा दिख रहा है, चल्द इसे खाता हूँ, बुरा नहीं है, मुझे यह पसंद आया, क्या तुम इसे चकना चाहती हो, हाँ, मुझे चाहिए, इससे फेक चुक्रा, आले, अलेक्स, तुमने क्या किया है, तुम किती गंदे हो, लेकिन यह फ़ानी था, चलो आप खाना बनाते हैं और खेलते हैं, यह, यहाँ अंडा है, क्या यह चिकन है, क्या मैंने तुम्हारा अंडा ले लिया, वाउ, मेरे पास एक आइडिया है, मुझे तुरंत एक गलब की ज और फित, एक अंडे को माग में तोड़ते हैं, बढ़िया, अब हम सब कुछ निचोड कर मिलाते हैं, मुझे छेद बनाने के लिए एक सुई चाहिए, वाउ, एक पैचन बनाते हुए, पैन में सब कुछ डालेंगे, वाउ, मैंने इसी खुबसूरती से किया है, यह असली ए एलेक्स को दिखाने के जर्वत है, मुझे कौन सा खीचना चाहिए, हाँ, यह बिल्कुल ठीक रहेगा, तावर किसी हाल में गिरना नहीं चाहिए, ओ, नहीं, एलेक्स, यहाँ क्या चल रहा है, तुम ठिक तो हो, मैं तुमारे में एक नया ट्रीट लाई हूँ, तुम इसे चखोगे, जल्दी इठो, मैं तुमारी मदद करती हूँ, यहाँ, यहलो, क्या तुम मैं फिर से कुछ पकाया, चलो, मैं इसे खा कर देखे, अच्छी कुछ गुआ रही है, वाँ, यह स्वादिश्ट है, ला जवाब, क्या तुम भी खाना चाहती हो, वाँ, वाँ, क्या मैंने एक धुलब शुदुर मुर्ग को खोज लिया है, वहाँ, वहाँ, बैठी है, कितनी सुन्दा है, तुम बहुत प्यारी हो, ओ गौड, मुझे अपने आखों पर विस्वास नहीं हो रहा है, चोटी चिडिया, तुम इतना बड़ा अंडा कैसे दे सकती हो, वाँ, इससे जरूर कुछ बहुत स्वादिश बन सकता है, चलो इसे खोले, वाँ, अंदर बड़ा अंडा है, कूल, मुझे तुरंद इससे पकाने की जर्वत है, मुझे लगता है कि अब बॉयलर मेरी मदद करेगा, ओ, कितना गर्म है, मुझे इसी की जर्वत थी, अंडे क वो पूरा पकाने के लिए हमें बस थोड़ा इंजार करना होगा, और अब मैं थोड़ा अराम कर सकती हूँ, वाँ, क्या ये त्यार हो गया, तो चलो, एलेक्स के पास चले, तुम बहुत सुन्दर हो, मैं तुम इस कब से कहना चाहता था, मैं, अरे, तुम यहा क्या करे हो, क्या वे खिश करने जा रहे है, अच्छा होगा, मुझे किस कर ले, ये तुम्हारे ले शर्मनाक है, लेकिन मुझे पता है किसे कैसे ठीक किया जाए, मैं अपनी नई डिश लाई हूँ, यहाँ दो, मैं इसे चक्कर देखता हूँ, इससे अजीब तरह की बद्दू आरी है, और यह दिखनी कुछ ऐसा ही रहा है, मैं ट्राइ करता हूँ, यह बहुत खराब है, एक स्टार और एक डॉट, अंडा बहुत अच्छा है, मैं इसे वाफल मेकर में पकाऊँगी, चोट लगी, लेकिन यह तुट गया, मैं इसे वाफल मेकर में डाल देती हूँ, और फिर इ इनजार करना होगा, सबकस त्यार है, अब इसे एक प्लेट पर रखना होगा, और इसे एलेक्स को सर्व करती हूँ, उसे यह जरूर पसंद आएगा, और अब सबसे अच्छा खिलारी एलेक्स रिंग में जाता है, और अपनी टीम के लिए बॉसकेट बॉल वर्ल्ड कप ले इसे फाइब स्टार मिलना चाहिए, हैलो मचली, मैं खुले समुद्र में तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ, लेकिन आभी मैं केवल एक अक्वेरम ही खरीच सकती हूँ, और तुम मेरे लिए उप्योगी हो सकते हो, क्योंकि तुम साधारन मचली नहीं हो, हम तुम्हारा अभी खाना पकाने में करेंगे, तुम वाइट से योग को पूरी तरह से अलग कर सकती हो, अभी, अन्डा तूट गया, और अब तुम्हारी बारी, योग्स और वाइट्स, अलग, तुम बहुत अच्छी हो, तुमने असानी से कर लिया, चलो गाल पर वापस जा, वाउ, य इंकले कर आई है, कूल, मैं वाइट्स को काला कर सकती हूँ, बहुत बढ़िया, अब पैन में सब कुछ डालना बाती है, मेरे पास उल्लू के आकार में एक साचा है, जिसके उपर बढ़ी आखे है, अब मुझे अपना योग चाहिए, मैं उन्हें इन आखों में डाल दूं अब सब कुछ एक प्लेट पर रख लेंगे, और मोल्ड निकाल देंगे, वाव, कमरे के चारोवर स्केट करना बहुत अच्छा है, ओ, नैंसी हाई, ओ, नहीं, मैं गिर रहा हूँ, मुझे पकड़ो, मेरे हाथ, मैं तुभार ले एक नई डिश लेके आई हूँ, मैं तुभ सर्प्राइड है, इसके आखे बहुत मदेदार है, साधिस है, खूल, बहुत अच्छा, मैं इसे भी खा कर दिखता हूँ, मुझे अपने भाई को सर्प्राइज करने के लिए नई रेसिपी लाने की जर्वत है, अंदा, आप यहाँ कहां से आए, और रंगीन पेंसिल, मेरे पास एक अच्छा इडिया है, जोगे कुछ अंदे उबालने की जर्वत है, यह तयार है, और अब हम अंदे को रंगीन पेंसिल के साथ एक फिल्म में मोरते हैं, और फिर इलास्टिक बैंड के साथ सब कुछ टाई करते हैं, और आप रबर बैंड से छुटारा पा सकते हैं, फिल्म और पेंसिल हटाडे, और आप मैं आपको सबसे जिल्चस चीज दिखाऊंगी, अब हम अंदे को एक फूल की तरह काटेंगे, कितना संदार, एलिक्स के यह जुरूर पसंद आएगा, वाव, मेरा फेवरेट गम, वाव, यह कितना लंबा है, मैं अब तुमें खाने जा रहा हूँ, और तुम बहुत स्वादिस हो, मैंने कितना बड़ा बबल बनाने का सपना देखा था, और यह रहा, बड़ा, एलिक्स हाइ, यह बबल कहा से आया, मुझे उसे छुटकारा पाना है, यह अच्छा है कि मैं अपने साथ एक पेंसिल ले आई थी, इसे उड़ा नए देश को ट्राइ करने में खुशी होगी, वाव, यह फूल बहुत अचीब लग रहे है, क्या मुझे उन्हें पेंसिल से खाना है, ठीक है, चलो ट्राइ करता हूँ, वाव, कितना स्वादिस, बाद अच्छा, दादी ने आयरन इधरी छोड़ दिया है, जिसका मतलब है मैं इस पर काम करूँगी, हमें बस यह देखना है कि यह गर्म हो, हाँ, बिल्कुल सही, चलो उसे किचन में ले चले, मुझे अंडे चाहिए, ओ, हैलो, सभी अंडों के राजा और रानी, मुझे खेद है, लेकिन मुझे आपके छोटे को लेने की जर्मत है, हैलो, लिटिल अब आप अंडा राज के लिए अपना कर्टब ये पूरा करेंगे, आपको पकाया जाएगा और खाया जाएगा, मैंने विशेश रूप से आपको दिल के आखार में बनाया है, ताकि सभी जान जाए कि मैं कितने प्यार से खाना पकाती हूँ, अब किवा स्वाद के लिए थोड़ा नमक डालना बाकी है, अब अलेक्स के पास जाने का समय है, अलेक्स मैं तवाईल ने स्वादिश खाना लेकर आई हूँ, जागो, फिर से पोरी रात गेम खेल रहा था, अगर अलेक्स खुद से नहीं जाग रहा है, तो मैं उसे जगाने के लिए कुछ करूँगी, अलेक्स, उठो, मेरी नई डिश ठंडी हो जाएगी, और इसका स्वाद उतना अच्छा नहीं होगा, जागो, कितनी आराम से सो रहा है, मैं इसी परदास नहीं कर सकती, मुझे ऐसा तरीका चाहिए जो किसी को भी जगा दे, बिल्कुल, हाथ, उंगलिया, मैं उसे थोड़ा गुदगुदी कर सकती हो, जागो, यह काम किया, नैंसी, फिर कभी ऐसा मत करना, मैं अभी ट्राइ करता हो, यह स्वादिश लग रहा है, आजबूर, बहुत अच्छा, धन्यवाद, अब मैं सो सकता हो, तुम्हें पता है, मैं तुम्हें भी हरा सकती हो, ओ नहीं, मैं गिर नैंसी, मुझे पकड़ो, ओ सॉरी, तुम्हें पकड़ने का समय नहीं था, छोट लग गई, नैंसी, मेरे पीट में बहुत दर्ध हो रहा है, मेरे कुरसी भी टूट गई, अब मैं किस पर बैट कर गेम खेलूँगा, मेरे पास एक अच्छा आइडिया है, मैं तुम्हें न इधर, कच्रा, कच्रा, ओ, यह भी नहीं, ओ, यह वहाँ है, हाँ, एलिक्स की नई कुरसी के लिए मुझे ना केवल कुछ दर्धन अंडे के पैक की जर्वत होगी, तुम्हें की अलग-अलग रंगों की साथ पानी भी चाहिए होगा, इसमें मैं सभी स्टैंड को रंगीन क कर सकती हूँ, अलग-अलग रंग में इसे रंगोंगी, ताकि कुरसी सुन्दार, चमकदार और रंगीन हो जाए, वाँ, यह कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल सही, और आप मुझे उपर बहुत सारे रंगीन पॉम-पॉम लगाने की जर्वत है, ताकि अलिक्स कुरस पर आराम से बैट सके, वाँ, बहुत सुन्दर, बिल्कुल सही, अलिक्स को इसे तुरन दिखाना होगा, यह कितना भारी है, इसके गिरने से पहले जल्दी से इसे ली जाना होगा, हाई, मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लाई हूँ, यह तुम्हारी नई कुरसी है, नई आज में इसमें बैठ सकते हैं, कितना अच्छा, धन्यवान मैंसी, चलो, फिर से गेम खिलते हैं, तुमसे कहा था, आओ देखे हमें क्या चाहिए, लेकिन फेरले चलो किचन में चलते हैं, डैर रखो मेरी दोस्त, मुझे बाहर निकालने की जरुत है, शाबास दोस्त, तो ह हमें क्या चाहिए, वाओ, कितना अच्छा, यह तो बहुत ही आसान लग रहा है, दादी क्याने से पहले हम सब कर लेंगे, चलो, मेरे पास एक एग मोल्ड है, और तुम्हारे पास, क्या मुझे भी एक मिल सकता है, बेशक, यह पांच डॉलर का होगा, मुझे पास कहां से मिलेगा, ओ हा, मेरे पास पेगी बैंक है, ऐसा लग रहा है कि अभी भी कुछ बचा है, अभी बस सिक्का निकालना है, चलो बाहर निकलो, ओ, अरे निकलो, अरे सिक्का कहां गया, तुम कहां जा रहे हो, मैं इसे ले कर रहूंगी और वापस आउंगी, वाउ, यहां बहुत सारी अची चीजे है, क्या यह तरबूज है, यह एक बड़े अंडे की तरह दिखता है, यह जरूर मेरे काम आएगा, मैं इसे ले रही हूं, नैंसी, देखो मुझे क्या मिला है, क्या, क्या तुम यह टेबल के निचे मिला, मुझे बिश्वास नहीं हो ओ, जोर का जटका, बिटनी, यह सिक्का लो, इसकी मदद से तुम आसानी से तरबूज काट सकती हो, वाउ, तुम सही हो, यह वास्ता में काम किया, अब मैंने तरबूज को दो हिस्सों में काट दिया है, मुझे अंदर की जरुवत नहीं होगी, लेकिन मुझे छिलका छोड नहीं, हमारे पास हमारे विशाल चॉकलेट अंदी के लिए साचे तयार है, चलो यूजना के साथ आगे बढ़े, अब हमें चॉकलेट चाहिए, वाउ, मेरे पास यहां बहुत स्वाधिस चॉकलेट है, जब मैंने कहा कि बहुत मतलब मैं जूट नहीं बोल रही हूँ, यह बहुत सुन्दर और स्वाधिस भी है, मेरे पास एक गुलाबी अंदा होगा, कितना बढ़िया, अब हमें सब कुछ एक कटोरे में डालना होगा, वाउ, यह स्वाधिस्ट है, थोड़ा और, अरे सारे चॉकलेट नहां गए, बड़े के लिए इतना काफी नहीं है, ब्रेट ठीक है, मैं एक वैक्यूम क्लीनर की मदद से एक बार में अधिक चॉकलेट ले लूँगी, यह जरूर बहुत जादा खीचेगा, ओ नहीं, मेरे होट इतने बड़े हो गए है, मुझे लगता है, यह मेरे लिए काफी होगा, चलो, टेबल पर चलते हैं, अब हमें सब कुछ स सुरक्षिक तरीके से पिगलाऊंगी, क्या तुम कोई मजाग कर रही हो, ठैक मैं अब चॉकलेट खोशती हूँ, यह वह जगह है जहां दादी हमसे सभी ट्रिश चिपा कर रखती है, एतना जरूर मेरे लिए काफी है, मुझे जितना समभव हो उतना चॉकलेट ले लेना च रखते हैं, इस तरह मैं जल्दी से चॉकलेट की इस धेर को पिगलादूंगी, मेरा आइडिया बहुत मस्त है, और मेरा इंजार इतनी जल्दी खत्म नहीं होगा, लेकिन मैं इंजार कर रही हूँ, अच्छा, इंजार करो, और मैं तर्भूज के उपर चॉकलेट डालना श जब कुछ फैला देंगे, यह मुश्कल था, लेकिन मैंने इसे किया, क्या, मेरे पास एक और आधा है, किसे भी चॉकलिक से धटना चाहिए, मुझे लगता है कि मेरे लिए काफी है, बढ़िया, नैंसी, मैं तुम्हें देख कर दुखी हूँ, दादी के पास किसे ड्रावर में बर्नर थे, उन्हें ले लो, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, तुम्हें लगता है कि यह सही रहेगा, ठीक है, चलो ट्राइ करती हूँ, मैं वास्तम में इसे बहुत तेजी से समाल सकती हूँ, वाव, वह लगभग पूरा पिगल गया है, कुछ सेकेंड और काम हो गया, औ अब मुझे से सही आकार में डालना होगा, थोड़ा डाले, और इसे अच्छे से साचे में फरलाएं, बिल्कुल सही, और अब हमें इसे फ्रिज में जमने के लिए रखना होगा, वाव, यहाँ ठंड है, बस, हम थोड़ा इंजार करते हैं, अब तक सब कुछ जम जाना चाह इसे बाहर निकाल कर देखना होगा, वा, यह काम किया, हमने चौकलेट अंडे बनाए, चलो आगे बढ़ते हैं, हमें यह पता लगाने की जरुद है कि अंदर क्या रखा जाए, मुझे सबसे ज़्यादा पसंद क्या है, हाँ, बिल्कुल, M&M, लेकिन पहले दो आकृतियों को जोड कर एक पूरा अंडा बनाने की जरुद है, यह काम किया, अब चलो न्यूटेला, यह बलकि धाक कल लेते हैं, और इसके माधिम से एक छेट काटते हैं, बढ़िया, अब यह M&M की बारी है, यामी, अंडिस्ट में डालने से पहले इसे थोड़ा चक लिया, बहुत सा अगबुद, मैं अंदर सब कुछ रेन्वो की तरह रंग भी रंगा बनाना चाहती हुई, इसलिए हम सभी कैंडिस को रंग के हिसाब से छाटेंगे, सूपर, चलो, अब हम सब कुछ एक चौकलेट अंडे में डालते हैं, शुरू करते हैं, लाल से फिटना रंगी, उसके ब बिल्कुल सही, कितना चमक रहा है, मैंने थोड़क जादा कर दिया है, में कि लिए अच्छा निकला, तो बहुत अच्छा कर रही हो, और आग मेरी बारी है, और मैं बचे हुए चौकलेट की मदद से दो हिस्सो को जोड़ूंगी, मुझे लगता है यह बहुत अच्छा बिल्कुल सही, अब छेट काटने का समय है, मैं इसे एक ड्रेल के साथ करूँगी, मुझे उम्मीद है कि सब कुछ अच्छे से काम करेगा, वाओ, यह काम किया, हम ताल पर एक और छोटा छेट बनाते हैं, नल डालने के लिए, मेरे पास सिर्फ अंडे नहीं होंगे, बलकि चॉकलिट सिर्फ के साथ एक कोलर होगा, अब इसमें बहुत सारा चॉकलिट सिर्फ डालने का समय है, तैयार, इसे बन करना है, बस हो गया, और अब हमें किंडर की तरह फॉयल में सब कुछ लपेटने की जर्वत है, शलो, रंग पाने के लिए फॉयल को पेंट कर देते हैं बिल्कुल सही, मैंने सब कर लिया, वाउ, यह बहुत अच्छा बना है, हमने इसे साथ मिलकर किया, और आप इसका स्वाद लेने का समय है, मैं पहले, वाउ, चॉकलिट सिर्फ सच में निकल रहा है, यह बहुत स्वादिस्ट है, नैंसी, क्या तुम इसे ट्राइ करना चाहत है, ठीक है, लो, वाउ, इसका स्वाद कमाल का है, बढ़िया, वाउ, चलो, अब मेरा अंडा तोड़ दे, मेरे पास एक बैट है, वाउ, कितने कैंडी थे अंदर, ओ यार, बिटनी, चलो, जल्दी खाते है, वाउ, कितना स्वादिस्ट है, बहुत बढ़िया, मेरे पास एक अच्छा इडिया है मैं अपने सिरफ के साथ तुम्हारी चॉकलेट को खाऊंगी इस पर अच्छे से कैंडी सजाएंगे वाव यह शानदार है मैं रूप नहीं सकती चलो मेरा अंदा भी तोड़ दो वाव नाल मुझे नहीं लगता कि यहां पैकेजिंग की भी जरुवत है औ ओ ओ दादे आ रही है और अब तुम लड़कियों के खैर नहीं है यहां क्या हुआ है ओ नहीं ओ मैं कैंडी पर फिसल गई थी मैंने तुमसे कहा था कि कोई बदमाशी नहीं करना है और तुम लोगों ने यहां क्या किया है खैर अब तुम्हें सजा मिलेगी रसोई की ओ तुमने सब कितने अच्छे से कर लिया बहुत अच्छी बच्ची हो अब हम रंग लेते हैं यह सही रहेगा और इसमें अंडा डालते हैं वाओ वाओ यह कितना सुन्दर लग रहा है और लाइट बंद करने का समय है यह भगवान यह बहुत ही अच्छा लग रहा है हाँ यह क्रिसपोर्ट है ओ ओ ओ ओ मुझे खेद है गल्पी से क्या तुम भी वही सोच रही हूँ जो मैं सोच रहा हूँ एक कलर कितना अच्छा लग रहा है लेकिन रेंबूल के सभी नान सौ गुना बेतर है यह हुआ ना हाँ यह निश्चित रूप से फाइफ स्टाइल लाइ थैक है इस बार यह निश्चित रूप से काम करेगा तुम मेरे हो मेरे प्यारे एक बार और हमेशा के लिए अब मैं आहां वह वहां है जर्वत है किसकी यहां क्या चल रहा है आरे बिटनी यह सब बक्वास करना बंद करो इस पूल लाइफ है की जाज करो चलो चाय करते हैं यहां तो बढ़ो आगे तो यह बोतल एकदम सही है इसे मेरे लिए छोड़ दो मैं इस सोड़ा से जल्दी ने बट लूँगा सोपर ठीक है और इस तरह अंडा हां या बैम और यह यहां रहा एक मुबत्य डालते हैं और उसे जलाते हैं और यह रहा रियल मॉमेंट कुछ नहीं हो रहा है है हमारे पास बहुत सारी मुबत्या है और यह यह पक्वास है टीन मुबत्या यह निशित रूप से काम करेगा नाइफ हैक रूखो तू स्टार्स क्या गिफ्ट में लिए बहुत बहुत धन्यवाद कितने बड़े हैं बूरिंग बृट्नी देखो हमें बस इस लाइफ हैक को किसी दर ट्राई करना है क्या कहती हो हाँ ठीक है हमारे पास इसके लिए सब कुछ है चलो जल्दी करो तो यहां अंडे है और यहां हमारे स्पार्कलर है अब हम अंडे को ठीट से लगाएंगे और अब स्पार्क यह थेजी से लक्ष की और बढ़ रहा है आगे क्या होगा ओ यार यह काम किया हाँ और अंडा भी खराम नहीं हुआ बहुत अच्छा मुझे यह बहुत पसंद आया स्वादिश्ट तुम खाओगी नए धन्यवाद लाइफ है फाइफ स्टार तो टिक टॉक में नया क्या है वाव यह हुई न बाद वाव हमें बस इसी आजमाना है चलो बिटनी के बाद जाता हो ओ योगा इस तरह कभी कभी यह मुश्किल होता है आरे बिटनी तुम्हाँ क्या सो गई हो क्या उठो यह नए लाइफ हैट को चेक करने का समय है तुम्हें यह कैसा लग रहा है जल्दी करो मेरे पीछे आओ तो हम फ्रीट से सभी अंडे लेते हैं ओ हो हाँ यह वाला और यहाँ यहाँ रख दिया और यहाँ यह कैटल बेल आउच एलेक्स तुम चीजों को मुश्किल बनाना पसल करते हो हमें कैटल बेल की जरुवत क्यों है देखो यह कैसे किया जाता है यहाँ चलो ऐसे यह काम किया चलो देखो मैं यह करके लिखाती हूँ उपस यह कितना बज़ेदार है फाइफ स्टार एलेक्स मुझे खाना बनाने में डिस्टा मत करो कुमारे पास मा क्या है यह दिलचस्प है है चलो उसे ट्राइ करे यह एक्वेरियूम सही रहेगा ठीक है चलो काम करते है हमने सभी अंडे एक साथ रखे यह हुई दबाद बढ़िया अब देने कर हाँ यह पुष्पिल गंदा हम पूरे पैकेश को बाहर निकालते है बढ़िया अब थोड़ा इज़ार करना बागी है लगता है जल्दी त्यार हो जाएगा हो गया बहुत टाइम लग रहा है मुझे नीद आ रही है ओ आखिरकार सुलो मुझे लगता है हमने कर लिया है कितना अच्छा वाव वह ऐसे ही बन गया है स्क्वेज मुझे स्क्वेज बहुत पसंद है हम दिन बर इससे खेल सकते हैं यह बहुत मज़ेदार है फाइब स्टार यह लो और यह आपके लिए मैं कितना ठक गया हूँ क्या यह नहीं हो सकता इतना अच्छा लाइफ है खेल ने निंजार कर सकती है बेटनी मुझे आशाय तुम सोई नहीं होगी आरे उठो बहन हमारे पास एक जरूरी काम है ठीक है पेजि तुम सोना चाहती हो तो मैं यह कुल लाइफ है खुदी करूँगा यह वाल इसके लिए सही सामान डूलना है यह यह ठीक रहेगा यह वाला मैं इसे ले लेता हूँ यह शोर कैसा है क्या कोई चोर आ गया है बेटर होगा तुम दूर रहो मुझे कॉल्फू आता है यह कौन है एलेक्स तुम यह क्या कर रहे हो ठीक है चलो इसे ट्राई करे चलो बस चुपड़ा हो चलो चलते है तो चलो लेगिंग लेते है और उसमें अंडा डालते है हमारे अंडे के लिए एक असली मनुरंज़क पार्क का इंजाम करते है यह कितना वज़ेदार है माफ करू भाई वहाँ क्या है क्या लगता हमने कर लिया अब हम पता लगाएंगे थोड़ा और धैरी बिटनी और अब यहाँ यह है असली मोमेंट हम इसे साफ करते है शेल हटाएंगे और इसे कातेंगे नए यह वेकार है यह भी ठीक वैसा नहीं है जिसकी जरुवत है और यह हाँ यहाँ सब कुछ वैसा ही निकला जैसा उसे होना चाहिए फोर स्टार बुरा नहीं है अरे बिटनी क्या तुम वास्ता में कुछ अच्छा देखना चाहती हो कुछ मज़ेदार सा हाँ इसे पकड़ो अब तुम सब कुछ देखोगी चलो इसमें गुलाबी रंग डालते हैं और इसमें फीला और इसमें नीला दूसरे रंगों को भी नहीं बूला है तो अब एक खाली सफेद कैन्वास लेते हैं और बैम अलेक्स अरे यह वास्ता में बज़ेदार है मैं इसे महसूस कर सकती हूँ कि मेरा स्ट्रेस घट रहा है और मोड भी अच्छा हो जाता है बस के वन उस पिक्चर पर देखो कितना सुन्दर बना है फाइव स्टार हाँ